नमस्ते दोस्तों, Kavita kitchen recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर broccoli की मसालेदार सब्जी। इस सब्जी को आप इस तरह बनाने से एकदम रेस्टोरेंट जैसी बन जाती है। तो आइए देखते हैं broccoli की सब्जी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो broccoli की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ढाई सौ ग्राम broccoli. broccoli को हमने अच्छे से धोकर इस तरह से बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर मिक्सी में पीसे हुए, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता लिया है। इसके बाद मसालों में हमने लिया है दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये कम तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है, इसलिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा और नमक हम लेंगे स्वाद के अनुसार, या तो एक चम्मच। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करके कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को हल्का सा फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालेंगे। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से प्याज जो है वो जल्दी सॉफ्ट होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है। नमक डालने के बाद हम प्याज को अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे, यानी कि जब तक प्याज हल्का सा सॉफ्ट ना हो तब तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए प्याज यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक और लहसुन को भी हम एक मिनट के लिए भुनेंगे। तो देखिए अदरक और लहसुन भी यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें पिसा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। मिला देंगे टमाटर को अच्छे से। इसके बाद हम टमाटर को चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। चार से पाँच मिनट के लगभग हो चुके हैं और टमाटर यहाँ पर बहुत अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसमें कटा हुआ broccoli ऐड करेंगे। मिला देंगे इसे प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से।
तो देखिए, broccoli को हमने प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स किया है। अब हम इसे कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे, ताकि broccoli जो है हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। चार से पाँच मिनट के बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे। तो देखिए, broccoli यहाँ पर काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसी स्टेप में अब हम इसमें डालेंगे सभी सूखे मसाले, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। ध्यान रखें कि हमने पहले भी प्याज के साथ नमक को डाला है, इसलिए नमक को हम हिसाब से ही डालें। मिला देंगे मसालों को अच्छे से और मसालों को हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मसाले भी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। सब्जी में पानी आप अपनी पसंद के अनुसार डालें। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाला है। थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे और सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम सब्जी को मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए, सात से आठ मिनट के लगभग हो चुके हैं और सब्जी यहाँ पर बहुत अच्छे से पक गई है, आप देख सकते हैं। तो अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे एक बाउल में सर्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एकदम रेस्टोरेंट जैसी टेस्टी और हेल्दी broccoli की सब्ज़ी यहाँ पर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस broccoli की सब्ज़ी को इस तरह से ज़रूर बनाइए और अपनी मन पसंदीदा रोटी, चपाती, चावल या पूरी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। और हमेशा की तरह आपको रेसिपी अच्छी लगी तो Video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फिर मिलेंगे ऐसे ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।